हेलो दोस्तों, तो कैसे हूँ आज हम बात करने वाले हैं Class 10th All Books With Their Price Class 10th की सारी books उसके price के साथ और end में आपको बता हूँगा कि ये पूरा course आपको कितने रुपे में market में मिल जाएगा और आपको कितने रुपे में लेना चाहिए तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और बात करते हैं सारी books के बारे में और As a Class 10th student आपको सारी books के नाम आपको पता होने चाहिए क्योंकि कभी-कभी Class teachers books के नाम पूछ लेता है तो आपको नहीं पता होते है तो उससे आपके एक bad impression पड़ता है और आपके वायवा में आपको दिक्कत होती है So आपको as a student सारी books के नाम पता होने चाहिए और आपको syllabus भी पता होना चाहिए अपने Class 10th का तो syllabus के बारे में हम बाद में डिसकूस करेंगे अभी हम डिसकूस करेंगे सिर्फ Class 10th की बुक्स के बारे में तो स्टार्ट करते हैं हम English से So English के आपकी तीन बुक है आपकी फस्ट बुक है English Literature जो है फस्ट फ्लाइट जो आपको 70 रुपीज मिल जाएगी उसके बाद आपकी सेकिंड बुक है Footprint Without Feet जो आपको 35 रुपीज मिल जाएगी And third book जो है English Grammar So grammar depend करती है School to school हर स्कूल में अलग-अलग writer की English Grammar बुक चलती है तो आपको ये बुक 100 to 300 रुपीज के बीच मिल जाएगी So depend upon your school So अब हम बात करते हैं Mathematics की Mathematics की आपकी only one बुक है जो आपको मिल जाएगी 140 रुपीज की और हो सकता है कि आपके school में इसके लिए एक extra बुक भी आपको लेनी पड़े जैसे की R.D. Sharma या फिर R.S. Akarwal वो आपको 500 to 600 के बीच में मिल जाएगी So math की आपकी only one बुक है और या फिर आपकी एक extra बुक आपको लेनी होगी उसका हम बात करते हैं हिंदी की तो हिंदी की आपकी दो बुक है First है शेतेज जो आपको 60 रुपीज में मिल जाएगी और उसके बाद उसकी supplementary reader जो है कृति का वो आपको 30 रुपीज में मिल जाएगी अगर आपने हिंदी लेंग्विज सेकिंड लेंग्विज में ले रखी है Science की बुक की तो Science की बुक आपको 165 रुपीज में मिल जाएगी और Science की अउनली वन बुक ही है उसके बाद हम बात करते हैं History की तो History में आपकी वन बुक है जो की है India and Contemporary World Second जो आपको 125 रुपीज में मिल जाएगी और उसके बाद Geography की हम बात कर लेते हैं तो Geography की आपकी बुक है Contemporary India जो आपको 65 रुपीज में मिल जाएगी और उसके बाद आपकी बुक है Economics की बुक जिसका नाम है Understanding Economic Development वो भी आपको 65 रुपीज में मिल जाएगी और उसके बाद हम बात करते हैं तो Political Science की बुक का नाम है Democratic Politics Second वो आपको 80 रुपीज में मिल जाएगी और उसके बाद हम बात कर लेते हैं Computer की तो Computer की आपकी एक बुक है जो की है Foundation of Information Technology जो आपको 460 रुपीज में मिलेगी और अगर आपकी Sanskrit language आपकी है तो आपको Sanskrit की बुक Simushi, Second आपको लेनी पड़ेगी जो आपको 60 रुपीज में मिल जाएगी और हो सकता है कि इसके अलावा कोई आपकी रिजिनल लेंगविज हो लाइक पंजाबी, मराथी या उसके अलावा जो भी आपकी लेंगविज हो सकती है उनकी बुक आपको लेनी पड़ेगी सो यह टोटल कोर्स आपको अगर काउंट किया जाए तो आपको 1440 रुपीज में मिल जाएगा यह प्राइज वेरी कर सकता है City to City या State to State बट यह प्राइज है यह इसका ऑफिशल प्राइज है NCRT का ऑफिशल प्राइज है सो आपको यह बुक 1440 रुपीज में मिल जाएगी सो यह था पूरा कोर्स क्लास 10 का और उनके प्राइज के साथ तो मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसना आई तो वीडियो को लाइक कर देना साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर आपको इसके बारे में और भी जानना है या इस जैसी और भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमें डोस में लिखके जरूर बता देना तो मिलते आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए All the best, thanks to the watching and peace